हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है Gk Ocean YouTube channel पर। I welcome you all to Gk Ocean YouTube channel. देखिए, जैसा कि आपको पता है कि एग्जाम में जैन धर्म और बौद्ध धर्म से संबंधित एक से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जैन धर्म और बौद्ध धर्म से related top thirty most important question fact के साथ, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो उसको आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थर्टी में से आपको कितने क्वेश्चन आते हैं ये भी आप लोग ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, ठीक है। तो आज का हमारा पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, तो ये हो जाएगा ऋषभ देव, ठीक है। इसके साथ साथ आपको ये पता होना चाहिए कि जैनियों के पहले तो ऋषभ देव थे, तेईसवां और चौबीसवां पूछा जाता है, तो तेईसवें तीर्थकर थे पार्श्वनाथ और चौबीसवां बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो ये हैं महावीर स्वामी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भगवान बुद्ध ने अपनी अंतिम सांसें कहाँ पर ली थी? तो ये इन्होंने ली थी कुशीनगर में, ठीक है, कुशीनगर में। और कब, तो ये भी आपके याद होना चाहिए, फोर हंड्रेड एंड एटी थ्री ईसा पूर्व में, तब ये अस्सी साल के थे, ठीक है। और महात्मा बुद्ध ने जब अपनी सांसें ली या इनकी मृत्यु को, महात्मा बुद्ध जी की मृत्यु को हम लोग महापरिनिर्वाण भी कहते हैं, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। कुशीनगर में अस्सी वर्ष की आयु में और किस ईयर में, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ठीक है। इतना आपको अच्छे से याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन है, गंधार कला किस शाखा के अंतर्गत अस्तित्व में आया? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, महायान शाखा, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा मठ बौद्ध धर्म से संबंधित है? आपके सामने चार ऑप्शन है और यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, चैत्य। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी ज़रूर करिएगा, ठीक है। पांचवा प्रश्न है आपके सामने, अशोक ने तृतीय बौद्ध संगीति या सभा कहाँ पर बुलाई थी? देखिए, चार जो है बौद्ध संगीतियाँ हुई थी, तो आपको चारों याद होनी चाहिए। मैं अभी आपको यहाँ पे रिवाइज करा दूंगी। फिलहाल जो इस क्वेश्चन का आंसर है, अशोक ने अपनी तृतीय बौद्ध संगीति या सभा कहाँ पर बुलाई थी? तो ये बुलाई थी इन्होंने पाटलिपुत्र में, ठीक है। ये लिस्ट है, आप लोग चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए, पहली जो हुई थी, ये जगह बताना है तो पहला पूछा था, तो ये राजगृह या सप्पर्णी, कब? 483 ईसा पूर्व। किसके शासनकाल में? अजातशत्रु और अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप। दूसरी बात की जाए तो वैशाली में हुई थी, तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। उस समय कालाशोक थे और अध्यक्ष कौन थे?
साबक मीर, या ठीक है। तीसरे में पाटलिपुत्र 250 ईसा पूर्व, अशोक एंड यहाँ पे मोगली पुत्तिस, ठीक है। और चौथी कंडव में बहत्तर ईसा पूर्व में, कंडनौ में बहत्तर ईसा पूर्व में उस समय किसके शासनकाल में? वासुमित्र और अध्यक्ष वासुमित्र, ठीक है। ये आपको याद कर लेना, आप लोग इसको चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा ही जाता है। सिक्स क्वेश्चन है, सिकंदर महान के शिक्षक कौन थे? ठीक है, तो ये थे कौन? ये थे आपके अरस्तु, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। देखिए अरस्तु को ही जीव विज्ञान का पिता कहा जाता है, ये भी आपको याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि गौतम बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो ये संबंधित थे शाक के वंश से। ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। और इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? इनका जन्म हुआ था नेपाल के कपिलवस्तु लुम्बिनी ग्राम में इनका जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, ठीक है। सब आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? ठीक है, तो ये प्राप्त हुआ था उनको बोध गया में। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर, ठीक है। देखिए निरंजना या पुनपुन नदी के तट पर, ठीक है, ये भी आपको अच्छे से याद होना चाहिए। और इस समय इनकी एज थी थर्टी फाइव ईयर्स। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से बौद्ध साहित्य की पहचान आपको बतानी है, कौन सी है? तो ये है त्रिपिटक, ठीक है। त्रिपिटक है जिसमें पहला होता है सुत्त पिटक, दूसरा होता है विनय पिटक और तीसरा होता है अभिधम्म पिटक, ठीक है। एक और पूछा जाता है आगंतुक निकाय, ये जो है जैन धर्म से संबंधित है, ये जैन धर्म का साहित्य है, ठीक है, आगंतुक निकाय। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, प्रारंभिक बौद्ध धर्मों प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसने की थी? ठीक है, किसमें की गई थी? तो ये की गई थी पाली भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर की माता कौन थी? देखिए महावीर की माता थी त्रिशला, ठीक है। महावीर का जन्म हुआ था पाँच सौ चालीस ईसा में और कहाँ पर? कुंडग्राम या वैशाली में। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था। ये सभी आपको अच्छे से याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म संदेश कहाँ पर दिया था? तो ये इन्होंने दिया था सारनाथ में, ठीक है। तेरहवां क्वेश्चन है आपके सामने कि बौद्ध साहित्य त्रिपिटक की भाषा क्या थी? तो ये थी क्या? पाली। अभी हमने डिस्कस किया ऊपर ही। फोर्टीन क्वेश्चन है, नेपाल में बौद्ध धर्म का प्रचार किसने, किसके शासनकाल में किया गया था? तो ये किया गया था चंद्रगुप्त के शासनकाल में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर।
पंद्रहवां प्रश्न आपके सामने, बौद्ध अनुयायियों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस शासक के द्वारा की गई थी? तो यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन है, ये हो जाएगा धर्मपाल। ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, आपको इसको अच्छे से याद कर लेना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। सेवनटीन क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा जैन मतों का त्रिरत्न नहीं है? तो जो ये सम्यक दृष्टि है ये जो है जैन धर्म का त्रिरत्न नहीं है, ठीक है। सोलह प्रश्न, अठारहवां प्रश्न आपके सामने कि यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है हेन सांग को, ठीक है। ये हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शासक बुद्ध के समकालीन था? तो ये कौन थे? ये थे बिंबिसार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय बौद्ध धर्म का नहीं है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दिगंबर। नेक्स्ट है, देखिए महावीर के प्रथम शिष्य कौन थे? तो ये थे जमाली, ठीक है, और ये इनके जो है दामाद भी थे। अगला प्रश्न है, वर्तमान महावीर और किस नाम से विख्यात थे? आपके सामने चार ऑप्शन है, जिन, महान शिक्षक, महान प्रचारक या जैन। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, जिन, ठीक है। वर्तमान महावीर को हम लोग जिन नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न है, तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे? आपके सामने चार ऑप्शन है, नागार्जुन, आनंद, आसंग या पदम संभव। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा option number D, Padma Sambhava. Next question है, किस कुषाण शासक से बौद्ध धर्म का संरक्षण प्राप्त था? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा कनिष्क, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म में सांड बुद्ध के जीवन की किस घटना से संबंधित है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जन्म से, ठीक है। देखिए जन्म से संबंधित है सांड और कमल, ठीक है। और जब उन्होंने गृह त्याग किया था तो इस, ये इससे संबंधित है घोड़ा, और ज्ञान का से संबंधित है पीपल या बोधि वृक्ष, और निर्वाण जो महा महापरिनिर्वाण हुआ था तो इससे संबंधित चिन्ह है पद चिन्ह, ठीक है, और मृत्यु स्तूप, ठीक है। इतना आपको अच्छे से याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शासक बुद्ध के समकालीन नहीं था? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, महापद्मनंद, ठीक है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से महावीर का परिनिर्वाण स्थल कौन सा था? तो आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है, तो ये है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, पावा, और ये हुआ था 468 ईसा पूर्व में, ठीक है, ये भी आपको याद कर लेना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध के उपदेश किस भाषा में है? हिंदी, उर्दू, पाली या प्राकृत? तो बुद्ध के जो उपदेश हैं वो किस लैंग्वेज में, किस भाषा में है? तो इस क्वेश्चन करेक्ट आंसर रहेगा पाली। ठीक है, अभी हमने डिस्कस किया था। और आज का हमारा आखिरी प्रश्न है कि किस स्मारक के माध्यम से गौतम बुद्ध ने अपने दिव्य ज्ञान को पूरे विश्व में प्रसारित किया था? तो आपके सामने यहाँ पे चार है ऑप्शन, हुमायूं का मकबरा, महाबोधि मंदिर परिसर, कुतुब मीनार या लाल किला परिसर। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, तो यहाँ पे हमने थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया। Thank you.